तो मान लो आप एक बहुत अच्छे एनिमेटर हो एंड आपकी वॉइस भी काफी ज्यादा अच्छी है, बट जब आप वीडियो बना के यूट्यूब पे अपलोड करते हो तो उस पर व्यूज नहीं आते हैं, या फिर थोड़े से व्यूज आने के बाद वीडियो पे व्यूज नहीं आ रहे हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि आपके script में दम नहीं है, जिस करके लोग आपके थंबनेल पे क्लिक तो कर रहे हैं बट थोड़ी सी वीडियो देख के बोर होके चले जा रहे हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अपनी script को कैसे अच्छी करें एंड अपने voice ओवर को भी कैसे इंप्रूव करें। सो, जिनको लगता है भाई मेरी voice काफ़ी ज़्यादा खराब है या फिर मैं voice ओवर नहीं कर पाता हूँ, तो वो तो ये वीडियो पूरी एंड तक जरूर देखना, बिकॉज आपके साथ मैंने बहुत अच्छी अच्छी टिप्स शेयर की हुई है। तो स्वागत है आपका learning animation from basic to advance के फ्री Animation Course के एपिसोड नंबर थ्री में। तो आज इस वीडियो में हम प्री प्रोडक्शन प्रोसेसेस के बारे में जानेंगे। तो अब ये प्री प्रोडक्शन प्रोसेसेस क्या होते हैं? बेसिकली एक Animation video बनाने के तीन प्रोसेस होते हैं, first pre production, second production, third post production. तो आज इस वीडियो में हम ओनली प्री प्रोडक्शन प्रोसेसेस के बारे में सीखेंगे, बट मैं आपको पोस्ट प्रोडक्शन एंड प्रोडक्शन का थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूं। तो बेसिकली प्रोडक्शन में हम बैकग्राउंड बनाना, कैरेक्टर डिजाइन करना, Animation करना, ये सब चीजें सीखेंगे। तो पोस्ट प्रोडक्शन में हम sound effects, editing, overlays, compositing etcetera के बारे में सीखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्री प्रोडक्शन के बारे में। तो इसमें सबसे नंबर वन पे आता है टॉपिक सिलेक्शन, फिर स्क्रिप्टिंग, फिर voice ओवर। तो सबसे पहले हम टॉपिक्स के बारे में बात करते हैं। तो अपनी वीडियो के लिए आपको टॉपिक कैसे सिलेक्ट करना है। तो वैसे मेरे को काफी सारे कमेंट्स भी आते रहते हैं, भाई किस टॉपिक पे वीडियो बनाओ। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को Hitpaw online AI dance generator के बारे में बताना चाहूंगा। तो इस एआई टूल का यूज करके हम किसी भी एक सिंपल सी इमेज को डांस वीडियो में कन्वर्ट कर सकते हैं। एंड इसका यूज करने के लिए आपको किसी भी सॉफ्टवेयर या ऐप डाउनलोड करने की कोई जरूरत नहीं है, आप इसका यूज ऑनलाइन भी कर सकते हो। तो अब मैं आपको इसकी मदद से एक इमेज को डांस वीडियो में जनरेट करके दिखाता हूँ। तो जब आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको सिंपली अपलोड इमेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा जिसमें राइट साइड में सारे आपको हिस्ट्री दिखाएंगे, जो जो इमेज मैंने ऑलरेडी जनरेट किया हुआ है। एंड लेफ्ट कॉर्नर पे आपको यहाँ पे अपलोड इमेज का ऑप्शन मिलेगा, तो वहां पे क्लिक करके आप सिंपली एक इमेज को अपलोड कर देना एंड नीचे आपको इनमें से कोई भी एक टेम्पलेट को चूज कर लेना है। उसका जस्ट आपको कुछ देर वेट करना है या आपके इमेज को एक डांस वीडियो में जनरेट करके दे देगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा एक सिंपल सा फोटो डांस वीडियो में जनरेट हो चुका है। तो मुझे तो ये एआई टूल काफी ज्यादा पसंद आया। सो आज ही डिस्क्रिप्शन पे दिए हुए लिंक पे क्लिक करके Hitpaw online AI dance generator पे जाके साइन अप करें एंड वहां पे अपनी videos बनाएं। तो अपनी वीडियो के लिए आपको टॉपिक कैसे सिलेक्ट करना है। तो वैसे मेरे को काफी सारे कमेंट्स भी आते रहते हैं, भाई किस टॉपिक पे वीडियो बनाओ, भाई कोई सजेशन दे दो। तो देखो यार, पहली बात तो टॉपिक की कमी होनी नहीं चाहिए कि यूट्यूबर को कभी भी। अगर आपको फर्स्ट पांच videos बनाने में ही टॉपिक की कमी पड़ रही है फिर तो भाई आप कभी एक यूट्यूबर नहीं बन सकते हो। बट फिर भी मैं आपको कुछ टॉपिक सजेस्ट कर देता हूँ। तो सबसे पहले तो आप वेदर्स के ऊपर ही चार videos बना सकते हो, like summer vacation, winter vacation. And इसके अलावा आप एग्जाम के ऊपर वीडियो बना सकते हो, फेस्टिवल्स के ऊपर वीडियो बना सकते हो, लाइक दिवाली के ऊपर, होली के ऊपर, दुर्गा पूजा के ऊपर, क्रिसमस के ऊपर, एंड और भी काफी सारे फेस्टिवल्स होते हैं, आप उनके ऊपर videos बना सकते हो। एंड इसके अलावा आप पैरोडी videos भी बना सकते हो, किसी भी एनिमे के, कार्टून के या यूट्यूबर के या फिर किसी मूवी का भी पैरोडी वीडियो आप बना सकते हो, लाइक डोरेमोन का, सिंचन का, बेंटन का, नरूटो का, डेमन स्लेयर का, और भी जिस मर्जी एनिमे या कार्टून का पैरोडी बना सकते हो। बस छोटा भीम का पैरोडी बिल्कुल मत बनाना, वो कॉपीराइट मार देते हैं।
Moe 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 moe.
मोए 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 ला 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 अरे ला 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 ला।
एंड पैरोडीज के अलावा आप स्टोरी टाइम Animation videos भी बना सकते हो। एंड स्टोरी टाइम videos के तो 36 टॉपिक्स होते हैं, like first day of school, first day of college, my first bunk, या फिर आपके साथ कुछ फनी इंसिडेंट हुआ हो स्कूल डेज में, या फिर कुछ भी आपके साथ रियल लाइफ में कोई फनी इंसिडेंट हुआ आप उसके ऊपर वीडियो बना सकते हो, या फिर चाइल्डहुड मेमोरीज या कार्टून्स, किसी के ऊपर वीडियो बना सकते हो। यार वीडियो टॉपिक्स की कोई कमी नहीं है। तो यार वीडियो टॉपिक्स तो काफी सारे हैं, इनमें से कोई भी आप एक टॉपिक को सिलेक्ट कर लेना। एंड उसके बाद अब हम बात करते हैं स्क्रिप्टिंग की। तो स्क्रिप्टिंग एक ऐसी चीज है जो आपको कोई सिखा नहीं सकता है, बिकॉज स्क्रिप्टिंग आपके nature, sense of humour and ability of thinking पे डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल एक इंट्रोवर्ट पर्सन के लिए एक funny स्क्रिप्टिंग लिखना काफी ज्यादा टफ होगा। तो अगर आप सोच रहे हो कि not your type introvert है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बट मैं आपके साथ कुछ टिप्स शेयर कर सकता हूँ जो आपकी स्क्रिप्टिंग करते टाइम काफी ज्यादा हेल्प कर सकती है। तो अगर आप एक इंट्रोवर्ट हो और आपसे funny स्क्रिप्टिंग नहीं की जाती है और आप ये सोचते हो कि एक funny स्क्रिप्टिंग ही अच्छी स्क्रिप्टिंग होती है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, बिकॉज स्क्रिप्टिंग काफी तरह के होते हैं, जिनमें से एक एग्जाम्पल है म्यूट स्क्रिप्टिंग। तो आप सोच रहे हो कि म्यूट वीडियो को कौन ही देखेगा, लोग स्किप करके छोड़ के चले जाएंगे, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। म्यूट स्क्रिप्टिंग वाली videos पे करोड़ों में व्यूज आते हैं। मोस्टली शॉर्ट फिल्म भी म्यूट में ही बनते हैं, तो मोस्टली शॉर्ट फिल्म में भी कोई साउंड इफेक्ट नहीं होते हैं एंड उनमें करोड़ों में व्यूज भी आते हैं। तो म्यूट स्क्रिप्टिंग को मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। तो एक करेक्टर आराम से अपने कमरे में स्टडी कर रहा होता है एंड उसका पेट डॉग काफी ज्यादा भौंक रहा होता है, जिस करके वो काफी ज्यादा परेशान हो जाता है, जिस करके वो अपने इरेजर से अपने कुत्ते को मारता है। फिर उस कुत्ते को काफी ज्यादा बैड फील होता है, बट फिर भी वो कुत्ता भौंकते ही रहता है। तो अचानक से उस बंदे का ध्यान जाता है कि देखता है कि भाई कमरे के बाहर आग लगी होती है। फिर उसको पता लगता है कि भाई उसका कुत्ता किस लिए भौंक रहा था और वो कुत्ते को लेके खिड़की से जंप कर लेता है। तो ये एक परफेक्ट एग्जांपल था म्यूट स्क्रिप्टिंग का। तो आप ऐसे भी heart touching videos, short films बना सकते हो, ये भी ऑडियंस को काफी ज्यादा पसंद आती हैं। बट अगर आपको फिर भी funny स्क्रिप्टिंग ही करनी है तो इसके लिए भी मैं आपको एक टिप शेयर करता हूँ। तो सबसे पहले तो आप अकेले कभी भी funny स्क्रिप्टिंग मत करना, आप अपने किसी अच्छे सेंस ऑफ ह्यूमर वाले दोस्त को कॉल पे या फिर उससे मिल के उसके साथ में funny स्क्रिप्टिंग कर सकते हो। तो अगर आप not your type को जानते हो और आपने not your type की कोई वीडियो देखी होगी तो आपने नोटिस किया होगा not your type अपनी वीडियो को हमेशा ऑफ टॉपिक ले जाता है। तो आप इस तरीके से भी अपनी स्क्रिप्टिंग को थोड़ा अच्छा बना सकते हैं या फनी बना सकते हैं। तो अब ये ऑफ टॉपिक कैसे यूज किया जाता है इसको भी मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ। तो मान लो आप समर वेकेशन के ऊपर एक वीडियो बना रहे हो जिसमें आप अपने ऑडियंस को बता रहे हो कि आप समर वेकेशन में सबसे पहले सुबह उठते उठते कार्टून देखने लग जाते हो एंड कार्टून में आप डोरेमोन देख रहे होते हो। तो आप उसमें अचानक से बिल्कुल डोरेमोन की स्टोरी ही चलाने लग जाना, उनका लाइक एक एपिसोड टाइप में ही बिल्कुल बना देना आप। तो ये एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल था ऑफ टॉपिक videos का। तो अगर सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाऊं तो जिस टॉपिक पे हमारी वीडियो होती है उसके अलावा हम किसी और टॉपिक के बारे में बात करने लग जाते हैं तो इसे हम ऑफ टॉपिक कहते हैं। तो एंड में मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा, आप जैसे अपने Animation को इतना टाइम देते हो वैसे ही अपने स्क्रिप्टिंग को भी थोड़ा ज्यादा टाइम दो। तो लाइक आप कुछ भी दिन में फनी इंसिडेंट देखते हो या फिर आपके दिमाग में कोई भी फनी थॉट आता है तो उसको तुरंत अपने फोन के नोट्स में या फिर कॉपी में कहीं पे भी लिख लो ताकि आप आगे चल के भूल ना जाओ। एंड इसके अलावा अगर आप अपने दोस्तों के साथ मिलकर स्क्रिप्टिंग करोगे तो आपकी script काफी ज्यादा अच्छी बनेगी। बाकी तो यार स्क्रिप्टिंग आपके सेंस ऑफ ह्यूमर पे काफी ज्यादा डिपेंड करती है, तो बाकी स्क्रिप्टिंग में आप ज्यादा टाइम देना है। एंड अगर आप स्क्रिप्टिंग एक बार कंप्लीट कर लो तो किसी भी अपने एक फ्रेंड या फिर बेस्ट फ्रेंड को अपनी script सुना के उससे फीडबैक ले सकते हो या फिर कुछ इंप्रूवमेंट कर सकते हो। तो स्क्रिप्टिंग करने के बाद अब बारी आती है voice ओवर की। तो voice ओवर तो आपकी इस वीडियो में स्क्रिप्टिंग से ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, because video को स्टार्ट करते कोई भी सबसे पहले आपकी voice सुनता है। तो voice को अच्छी और एंगेजिंग बनाने के लिए मैं आपको कुछ टिप्स शेयर कर देता हूँ। उससे पहले आप मेरी पहले की voice सुनो एंड अब की voice सुनो।
यानी मैं अपने करेक्टर का घर बनाने जा रहा हूँ, जिसका यूज़ मैं अपने अपकमिंग videos में करने वाला हूँ। और गाइस सब्सक्राइबर कम है तो पता ही है, थोड़ा कॉन्फिडेंस की कमी है और आवाज़ भी मेरी ज़्यादा अच्छी है नहीं, सो प्लीज़ थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना। तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए।
तो आप सिंपली फर्क देख सकते हो मेरे पहले की voice ओवर के कॉन्फिडेंस में एंड अभी के voice ओवर के कॉन्फिडेंस में। तो मेरे पहले के voice ओवर खराब होने का मेन रीजन था मेरी पहले की voice ओवर बिल्कुल इमोशनलेस होती थी। फॉर एग्जांपल इस वीडियो की जैसे मैंने स्टार्टिंग की, तो मान लो मैंने अपनी वीडियो की स्टार्टिंग कुछ ऐसे की होती, तो मान लो आप एक बहुत अच्छे एनिमेटर हो एंड आपकी voice भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, बट फिर भी आपकी videos पे व्यूज़ नहीं आते हैं, तो इसका क्या रीज़न हो सकता है? तो इसका मेन रीज़न हो सकता है कि आपकी script में दम नहीं होगा। तो मान लो आप एक बहुत अच्छे एनिमेटर हो एंड आपकी voice भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, बट फिर भी आपकी videos पे व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो ऐसा इसलिए हो रहा है because आपकी स्क्रिप्टिंग में दम नहीं है। तो आप देख सकते हो इमोशंस आपकी voice को कितने ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देती है। एंड जिन लोगों को लगता है उनकी voice खराब है, तो देखो यार सभी यूट्यूबर्स को अपनी voice खराब लगती है। मुझे तो अपनी voice काफी ज्यादा खराब लगती थी। जब मैंने फर्स्ट टाइम अपनी voice को रिकॉर्ड किया था एंड जब सुना था, भाई मेरा तो बिल्कुल दिल टूट गया था। मुझे लगा मैं कभी यूट्यूबर बन ही नहीं पाऊंगा। बट फिर स्टार्टिंग में तो मेरी voice थोड़ी खराब लगती थी, बट मैं जैसे जैसे videos बनाते गया मेरी voice इंप्रूव होते गई। तो अगर आप इस डर से वीडियो नहीं बनाओगे कि आपकी voice खराब है तो आप कभी एक यूट्यूब एनिमेटर नहीं बन सकते हो। सो कोई ना, स्टार्टिंग में आपकी voice थोड़ी खराब लगेगी आपको, बट धीरे धीरे इंप्रूव करते रहना तो आपकी voice काफी अच्छी हो जाएगी। तो एक मैं अपने तरफ से अगर आपको टिप्स दूं तो आप कोशिश करना ज्यादा जोर से बोलने की, ठीक है। अगर आप जोर से बोलने की कोशिश करोगे तो इससे ऐसा लगेगा कि आप कॉन्फिडेंट हो। तो इस ट्रिक का यूज मैं खुद भी करता हूँ। मैं अपने नॉर्मल voice से थोड़ा सा जोर से बोल के ही रिकॉर्ड करता हूँ ताकि आप लोगों को ऐसा लगे कि मैं काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट हूँ। तो अब हम बात करते हैं बैकग्राउंड नॉइस एंड एको के बारे में। तो अब ये एको क्या होता है? तो जब भी हम किसी खाली कमरे में कुछ बोलते हैं तो आपको ऐसा लगता होगा कि आवाज़ गूंज रही है, तो इसे ही हम एको कहते हैं। तो हम बैकग्राउंड नॉइस को तो अपनी voice से इजीली रिमूव कर सकते हैं ai Tools के हेल्प से, बट एको को हम रिमूव नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप चाहते हो आपकी voice रिकॉर्डिंग में एको ना रिकॉर्ड हो तो इसका एक सिंपल सा तरीका है कि आप किसी भरे हुए कमरे में रिकॉर्डिंग करना, लाइक जहाँ पे सोफा, अलमारी, कर्टेन्स या फिर बहुत सारे कपड़े रखे हो उसमें रिकॉर्ड करना। बट अगर आपके कमरे में सोफा, अलमीरा या कपड़े नहीं है तो आप ब्लैंकेट के अंदर भी रिकॉर्डिंग कर सकते हो। बट अगर आपके पास फिर भी ब्लैंकेट नहीं है तो आप सिंपली तीन पिलो के बीच में अपने एक फोन को रख के रिकॉर्ड कर सकते हो। इससे आपकी voice टकरा के वापस नहीं आती है, ठीक है। तो आप इन तरीकों का यूज करके अपने voice से एको रिमूव कर सकते हो। तो अब हम बात करते हैं बैकग्राउंड नॉइस की। तो अगर आप अपने रिकॉर्डिंग से बैकग्राउंड नॉइस को रिमूव करना चाहते हो तो एडोब पॉडकास्ट की वेबसाइट पे जाने के बाद वहां पे आप अपनी voice को अपलोड कर देना, तो कुछ टाइम में वो आपके ऑडियो में से बैकग्राउंड नॉइस को रिमूव कर देगा। बाकी मैं तो आपको यही टिप देना चाहूंगा कि आप कोशिश करना आप तब रिकॉर्डिंग करना जब ज्यादा नॉइस वगैरह ना हो आपके बैकग्राउंड में, because इन सब टूल का यूज करके आपकी voice क्वालिटी काफी गिर सकती है एंड आवाज आपकी पतली हो सकती है। इसलिए आप तब ऑडियो रिकॉर्ड करना जब बैकग्राउंड में आपके ज्यादा नॉइस ना हो। But unfortunately background noise record हो चुका है तो आप इस टूल का यूज कर सकते हो। तो बस यार इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। थक गया यार मैं रिकॉर्डिंग कर करके।
एंड एक और मेन चीज़ कि आपको रिकॉर्डिंग कहाँ पे करना है। तो वैसे मैं जहाँ पे रिकॉर्डिंग करता हूँ मैं अपना बता देता हूँ। तो मैं किसी भी अपने एडिटिंग ऐप में अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड कर लेता हूँ एंड वहीं से ट्रिम वगैरह कर लेता हूँ जो फालतू पार्ट होते हैं, एंड सिंपली उसे वीडियो फॉर्मेट में एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। उसके बाद M P four to M P three में कन्वर्ट कर लेता हूँ। इससे वॉइस क्वालिटी भी ज़्यादा ख़राब नहीं होती है एंड मेरे को काफ़ी ज़्यादा ईजी रहता है। तो आप भी इस तरीके का यूज़ कर सकते हो। बाकी यार जो बंदे यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं सच में यार मतलब थैंक यू सो मच यार। तो जो लोग अभी तक वीडियो देख रहे हैं ना, वो वीडियो के कमेंट सेक्शन में कुछ ऐसा वर्ड टाइप कर देना जिससे मुझे पता लग जाए कि आप वीडियो एंड तक आपने देखा है। लाइक आप कोई भी गाली टाइप कर सकते हो, <laughs> नहीं नहीं गाली मत टाइप करना, लाइक कुछ भी एक येलो हार्ट आप ड्रॉप कर देना कमेंट सेक्शन में, ठीक है, या फिर कोई भी एक हार्ट ड्रॉप कर देना, ठीक है, जिससे मुझे पता लग जाएगा आपने वीडियो एंड तक देखी है। एंड मैं इस वीडियो पे एम करता हूँ 300 कमेंट्स का, तो अगर इस वीडियो में 300 कमेंट्स आ जाते हैं तो सच में यार मजा आ जाएगा एंड मैं नेक्स्ट वीडियो पे काम करना तुरंत ही शुरू कर दूंगा। तो अगर आपके किसी दोस्त को ऑडियो रिकॉर्ड करने में या फिर किसी भी चीज़ में प्रॉब्लम होती है तो आप इसे शेयर कर सकते हो ये वीडियो। इसके अलावा आप हमारे इस प्लेलिस्ट को भी शेयर कर सकते हो। बाकी यार फिर से थैंक यू सो मच यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। तो बस ऐसे ही सपोर्ट करते रहना। एंड हम लोग ट्वेंटी के के काफ़ी ज़्यादा करीब हैं, तो क्या पता जब मैं ये वीडियो अपलोड करूँ तब तक ट्वेंटी के हो गए हो। तो यार अगर हो चुके हैं तो यार थैंक यू सो मच, ठीक है। बस ऐसे ही यार तुम लोग सपोर्ट करते रहना एंड ट्वेंटी के स्पेशल वीडियो बस आने ही वाली है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ट्वेंटी के स्पेशल वीडियो देखने के लिए। बहुत ज़्यादा मैं बोल रहा हूँ, वीडियो और भी ज़्यादा लंबी हो जा रही है। सो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye, take care.